दोस्तों कई लोगों के एकने स्कार बहुत गहरे होते हैं और उनमें combination treatment की काफी ज़रूरत होते हैं क्योंकि सिंगल treatment से वो जाते नहीं है क्योंकि काफी गहरे होते हैं तो उसमें ice-prick scar, box scar, atrophic scar और rolling scar कितने ही तरह के scar होते हैं तो mix type की एक configuration बनती है तो आम तोर पर जैसे आपने मेरे वीडियो देखेंगे MNRF, Radio Frequency, CO2 Laser तो आपने देखा होगा TCA Cross का वीडियो मैंने नहीं डाला कभी तो TCA Cross आजम कर रहे हैं ये हमारे पास हुश्रारपुर साइट से आये हुए हैं क्लाइट तो इनके काफी कहरे स्कार्ज हैं आप देख रहे हैं ये सफेद सफेद हो रहा है इनका चेरा तो ये नीच्ची से इसको स्टिमूलेट करेगा जितने भी इनके स्कार्ज हैं ताकि ये उपर की तरफ थोड़ा सा आ जाएं तो इनका थोड़ा सा चेरा अच्छा दिखने लग जाएगा तो इसको हम TCA क्रॉस टेकनालोजी कहते हैं TCA क्रॉस टेकनीक कहते हैं तो इसमें ये TCA लगाया जाता है और इससे स्कार्ज में जो नीच्चे की तरफ चले गए हैं उनमें रीजूविनेशन होके रीग्रोथ होनी शुरू हो जाती है तो इससे स्कार उपर आने शुरू हो जाते हैं इसके इलावा सबसीजन की जाती है MNRF किया जाता है डर्मा रूलर किया जाता है CO2 लेजर किया जाता है रेडियो फ्रिक्वेंसी की जाती है अल्टरा थेरपी की जाती है और बहुत सी तरीके की चीज़े हैं केमिकल पेल, पील हो गई वो की जाती है तो बहुत सी तरह की ट्रीटमेंट्स हैं, डर्मा पेन हो गया, इस सिरी किया जा सकता है तो बहुत सी तरीके हैं स्कार्स को रमूँ करने के तो आज हम आपको डेमोस्टेट कर रहे थे कि TCA क्रॉस डिक्टोलगी कैसे की जाती है और इसमें आप देख रहे हैं कि हमने TCA प्लाई किया हुआ है और ये धीरे धीरे अपना काम करता हुआ, यहाँ पर अच्छा इसको रिजल्ट आ जाएगा और हम आपको अगला नेक्स्ट वीडियो जब डालेंगे तो इसमें आपको रिजल्ट भी दिखाएंगे और अगर आपको एकने या एकने स्कार की कोई प्रॉब्लम है तो आप हमसे संपर्क करें मेरा नाम है डॉक्टर शाम सुंदर कोईल कायकल प्लेजर क्लेनिक मधिंडा रोड श्री मुक्सर साब पंजाब और हमारा वाट्साइब कॉंटक्ट नमबर है 9256693566 धनेवाद